Hello everyone, welcome to study smart studio. आज हम modern history में भारत के गर्वनर जनरल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को पढ़ेंगे। आप हमारी history से रिलेटेड सभी वीडियो को हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलते हैं सेशन की ओर। यह भारत की गर्वनर जनरल है। भारत के प्रथम governor general Lord William Bentinck थे और अंतिम गर्वनर जनरल लॉर्ड कैनिंग बनाए गए थे। इन सभी को हम एक एक करके देखेंगे। भारत के पहले governor general Lord William Bentinck थे। इनका कार्यकाल 1828 से 1835 के बीच था। 1833 में एक चार्टर एक्ट आया था। इस चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल के गर्वनर जनरल को अब भारत का गर्वनर जनरल कहा जाने लगा था और यह भारत के पहले गर्वनर जनरल बनाए गए थे। इससे पहले यह 1803 में मद्रास के गवर्नर रह चुके थे। इन्हीं के समय में मद्रास में 1806 में बेलूर सिपाही विद्रोह हुआ था। बेलूर सिपाही विद्रोह क्या था? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सैनिकों को जातीय चिन्ह व कानों में बाली पहनने से मना कर दिया था। इस कारण वहां के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अठारह में सती प्रथा का अंत किया था। बेंटिक ने सती प्रथा का अंत राजा राम मोहन राय के सहयोग से किया था। सती प्रथा का अंत बेंटिक ने अठारह की धारा 17 के अनुसार किया था। पहले सन के हिसाब से धारा चला करती थी। सती प्रथा का अंत किस धारा के अनुसार किया था? अठारह की धारा 17 के अनुसार। और किसके सहयोग से? राजा राम मोहन के सहयोग से। इन्होंने 1830 में ठगी प्रथा का अंत किया था। बेंटिक ने 1830 में ठगी प्रथा का अंत कर्नल स्लीगमैन के सहयोग से किया था। ठग देवी काली की पूजा करते थे और इन्हीं के समय में ही सर्वप्रथम संभागीय आयुक्तों की नियुक्ति की गई। सर्वप्रथम संभागीय आयुक्तों की नियुक्ति किसके समय में की गई? बेंटिक के समय में। इन्होंने सरकारी सेवाओं में भेदभाव का अंत किया और इनके समय में भारतीयों को उच्चतम पद सदर अमीन का प्राप्त होता था। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 1833 में बाल हत्या पर प्रतिबंध लगाया और किस धारा के तहत? 1833 की धारा 17 के तहत। इन्होंने 1845 35 में मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया। अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम भारत में किसने बनाया? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, और यह मैकाले की अनुशंसा पर बनाया गया था। इन्होंने 1835 में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की भी स्थापना की थी।
लॉर्ड विलियम बेंटिक ने रियासतों के प्रति अव्यवस्था का आरोप लगाकर उन्हें हड़प लिया था, जिसमें किस किस रियासत को इन्होंने हड़प लिया था? मैसूर, जैतिया व काचर व कुर्ग को बेंटिक ने अव्यवस्था का आरोप लगाकर हड़प लिया था। इसके बाद चार्ल्स मेटकॉफ भारत के गर्वनर जनरल बनते हैं। यह दो साल के लिए गर्वनर जनरल बनाए जाते हैं। इनके समय में प्रेस एक्ट 1835 पारित हुआ था। इस एक्ट के तहत भारतीय समाचार पत्र पर आरोपित नियंत्रण को हटा दिया गया था। चार्ल्स मेटकॉफ को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? चार्ल्स मेटकॉफ को। इसके बाद लॉर्ड ऑकलैंड गर्वनर जनरल बनाए जाते हैं। इनके समय में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था। इस युद्ध में अंग्रेजों की हार होती है। एक इतिहासकार है इन्नस। इन्नस ने इस युद्ध को सर्वाधिक मूर्ता पूर्ण पूर्ण युद्ध की संज्ञा दी थी। इन्हीं के समय में सरकारी स्कूलों में छात्रवृत्ति की शुरुआत हुई थी। सरकारी स्कूलों में छात्रवृत्ति की शुरुआत किसके समय में हुई थी? लॉर्ड ऑकलैंड के समय में। और इन्होंने प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षा का माध्यम प्रादेशिक या प्रांतों की भाषा को बनाया था। लॉर्ड ऑकलैंड ने ही शेरशाह सूरी मार्ग का नाम जीटी रोड रखा था। शेरशाह सूरी मार्ग का नाम जीटी रोड किसने रखा था? लॉर्ड ऑकलैंड ने। इनके समय में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था। इन्होंने सरकारी स्कूलों में छात्रवृत्ति की शुरुआत की थी। वह प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षा का माध्यम प्रादेशिक भाषा को बनाया था। इसके बाद लॉर्ड एलनबरो गर्वनर जनरल बनते हैं। इन्होंने 1843 में दास प्रथा का अंत किया था। दास प्रथा का अंत 1843 की धारा पाँच के द्वारा किया गया था। इस इनके काल को अकर्मण्यता की नीति का काल कहा जाता है। लॉर्ड एलनबरो के काल को अकर्मण्यता की नीति का काल भी कहा जाता है। इनके समय में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध समाप्त हुआ था। इन्होंने 1843 में सिंध का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया था। इन्होंने 1843 में सिंध का विलय ब्रिटिश शासन में कर लिया था। इन्हीं के समय में रविवार की छुट्टी का आरंभ हुआ था। रविवार की छुट्टी का आरंभ कब हुआ था? 1843 में। इसके बाद लॉर्ड हार्डिंग गर्वनर जनरल बनते हैं। इनके समय में प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था और अंग्रेजी सेनाओं ने लाहौर पर अधिकार कर लिया था। 1846 में इन्होंने लाहौर की संधि की थी। लाहौर की संधि कब हुई थी? 1846 में।
इन्होंने खीड़ जनजाति में प्रचलित नरबलि प्रथा का अंत किया था। लॉर्ड हार्डिंग ने खीड़ जनजाति में प्रचलित नरबलि प्रथा का अंत किया था और किसकी सहायता से? कैंपबेल की सहायता से। लॉर्ड हार्डिंग ने बहुत सी वस्तुओं को उत्पाद कर से मुक्त कर दिया था। अब इसके बाद लॉर्ड डलहौजी भारत के गर्वनर जनरल बनते हैं। इनका कार्यकाल 1846 से अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक था। इनके समय में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ था। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से उनचास के बीच हुआ था। वह इसमें अठारह सौ उनचास में पंजाब का विलय कर लिया था। पंजाब से प्राप्त कोहिनूर हीरा को इन्होंने रानी विक्टोरिया को दे दिया था। इन्हीं के समय में द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था। इस युद्ध में अठारह सौ बावन में लोअर विलय व पीगू का लोअर बर्मा और पीगू का विलय ब्रिटिश शासन में हो गया था। इन्होंने 1850 में सिक्किम पर दो अंग्रेजी अधिकारियों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर सिक्किम पर अधिकार कर लिया था। डलहौजी द्वारा राज्यों की हड़प नीति शुरू की गई थी। हड़प नीति का अन्य नाम क्या है? चूक का सिद्धांत और व्यपगत सिद्धांत। इन्होंने सबसे पहले 1848 में महाराष्ट्र के सितारा को ब्रिटिश शासन में मिला लिया था। इसके बाद जैतपुर, संबलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर व अवध को हड़प नीति के तहत ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया था। इसी के कारण उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की नींव पड़ी थी। डलहौजी ने ही अठारह सौ बावन में इनाम कमीशन की स्थापना की थी। इनाम कमीशन का उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य भूमिकर रहित जागीरों का पता करके उन्हें छीनना था। डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक कहा जाता है। भारत में पहली बार रेल 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को मुंबई से थाने के बीच चली थी और यह कुल कितनी चली थी? 34 किलोमीटर। इस ट्रेन का नाम फेरी क्वीन था, जो भारत में पहली रेल चली थी। इस ट्रेन का नाम फ्यूरी क्वीन था और इसे सुल्तान साहिबा व सिंध इंजन द्वारा खींचा जाता था। इस ट्रेन का निर्माण great Indian peninsula railway company ने किया था। फेरी क्वीन ट्रेन का निर्माण किसने किया था? Great Indian peninsula railway company ने। जबकि दूसरी लाइन अठारह सौ चौवन में कलकत्ता से रानीगंज तक बिछी थी और यही दूसरी रेल चली थी। दूसरी रेल कहाँ चली थी? अठारह सौ चौवन में कलकत्ता से रानीगंज तक।
इनके समय में अठारह सौ तिरपन में विद्युत तार सेवा का प्रारंभ हुआ था। विद्युत तार सेवा भारत में पहली बार कलकत्ता से आगरा के बीच चली थी। विद्युत तार सेवा पहली बार कलकत्ता से आगरा के बीच शुरू हुई थी। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट द्वारा अधिकारियों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था की गई की गई। अठारह सौ तिरपन में एक चार्टर एक्ट आया। इसमें कंपनी के द्वारा अधिकारियों की नियुक्ति को समाप्त कर दिया। अब अधिकारियों की नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के द्वारा की जाएगी। इन्होंने अठारह सौ चौवन में स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की स्थापना की और भारत में पहली बार डलहौजी के द्वारा ही सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की गई थी। डलहौजी ने लोक सेवा विभाग और सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना भी की थी। डलहौजी के समय में ही अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच को लागू किया गया था। वुड डिस्पैच में क्या था? इसमें प्राथमिक से विश्वविद्यालय तक की शिक्षा के लिए व्यापक योजना थी। वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। इसमें क्या प्रावधान था? इसके तहत प्रत्येक जिले में एंग्लो वर्नाकुलर स्कूल खोले गए। प्रमुख नगरों में सरकारी कॉलेज की स्थापना की गई। अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, मद्रास व बम्बई में विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। इसी के तहत उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी और प्रादेशिक शिक्षा का माध्यम और प्रादेशिक शिक्षा का माध्यम देशी भाषाओं को बनाया गया। इसके तहत रुड़की में एक इंजीनियर कॉलेज की भी स्थापना की गई थी। डलहौजी के समय में ही अठारह सौ चौवन में पोस्ट पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित हुआ था। इस एक्ट के तहत भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलन प्रारंभ हुआ था। डलहौजी ने शिमला को भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। इन्होंने अठारह सौ छप्पन में तोपखाने को मुख्यालय से तोपखाने को मुख्यालय को कलकत्ता से मेरठ में स्थानांतरित कर दिया और सेना का मुख्यालय शिमला में स्थानांतरित कर दिया था। अठारह सौ छप्पन में डलहौजी व ईश्वर चंद्र विद्यासागर के सहयोग से विधवा पुनर्विवाह पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था। डलहौजी ने ईश्वर चंद्र विद्यासागर के सहयोग से अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित करवाया था। इसके बाद लॉर्ड कैनिंग गर्वनर जनरल बनते हैं। इनके समय में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। यह भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गर्वनर जनरल थे। अब इसके बाद गर्वनर जनरल का पद समाप्त हो गया था।
यह ब्रिटिश सम्राट के द्वारा नियुक्त भारत में प्रथम वायसराय थे। लॉर्ड कैनिंग ब्रिटिश सम्राट के द्वारा नियुक्त भारत में प्रथम वायसराय थे। नेक्स्ट वीडियो में हम भारत के वायसराय से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को पढ़ेंगे। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।